Hello hello good morning कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और मैं भी अच्छी हूँ आप सभी की दुआओं से, आप सभी के सपोर्ट से। और मेरे हो चुके हैं आलू बॉयल और अरवी बॉयल। अरवी को और आलू को मैंने एक साथ बॉयल कर लिया क्योंकि मैं गांव जा रही हूँ तो फटाफट से मतलब मैं पूड़ी और सब्ज़ी बना रही हूँ और दलिया बना चुकी हूँ मैं, दलिया को खाऊंगी और पूड़ी सब्ज़ी या तो टिफ़िन ले जाऊंगी या फिर वापस जब दोपहर में आती हूँ ना तो आके फिर बनाना तब खाना, तो लगता है कि बना के रख के जाओ, बस आते आके मतलब खा लो और फिर आराम करो। तो मैं जब भी गांव जाती हूँ तो बना के रख के जाती हूँ। तो पहले मैंने अरबी को बॉईल किया, फिर उसको मैंने फ्राई किया और उसके बाद मैंने अजवाइन और हींग का तड़का लगा के और प्याज, लहसुन, अदरक सभी का मतलब सभी को भून के और बेसिक मसाला को यूज करके और अरबी को हमने फ्राई कर लिया। पहले हमने ऑयल में फ्राई किया था, फिर मसालों में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और फ्राई कर ऑयल में फ्राई करने के बाद हमने जब ठंडी हो गई थी तो हाथ से उसको दबाया था थोड़ा सा, तो इसको पिचका अरबी सब्जी बोलते हैं। बहुत टेस्टी बनती है, आप लोग बना के ज़रूर देखिएगा। और तो आज वो फ्राइडे है और मैं गांव जा रही हूँ तो फटाफट से मैं यहाँ पे काम ख़त्म कर रही हूँ। तो ये है देखिए, इस तरीके से मैंने इसको अरबी को डीप फ्राई करने के बाद इसको पिचका के तब हम मसालों में इसको ऐड करेंगे। बहुत अच्छी लगती है, बहुत टेस्टी लगती है इस तरीके से बनाने के बाद। जैसे मैंने लहसुन प्याज सभी चीज़ को डाला है, अगर आप स्किप करना चाहें प्याज लहसुन वगैरह को तो आप स्किप भी कर दीजिए, तो भी बहुत टेस्टी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है। और हींग और अजवाइन ज़रूर ऐड करिएगा, इसमें ज़रूर तड़का लगाइएगा। और सब्ज़ी हमारी बन चुकी है, अब मैं बना रही हूँ पूड़ी और दलिया हमारा बन चुका है। आलू बॉईल हो चुके हैं, देखती हूँ आलू का कुछ बनाती हूँ या फिर फ्रिज में रख दूँगी। मैं आलू को एक्स्ट्रा बॉईल कर लेती हूँ हमेशा और फ्रिज में रख देती हूँ, जिससे क्या होता है कि कभी-कभी हम बहुत मतलब जल्दी में होते हैं या फिर कोई अगर आ जाए मेहमान तो आप फटाफट से कुछ ना कुछ बना सकते हो। अगर कोई रात में भी आ जाए, अगर बॉईल किए हुए आलू रखे हैं ना तो आप फटाफट से सब्जी बना सकते हो। तो हेलो जी, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं ना? अच्छे ही रहना चाहिए। मैं भी अच्छी हूँ, मैं भी बहुत अच्छी हूँ, मस्त हूँ। और अभी सात बजे हैं शाम के और मैं रेडी हो चुकी हूँ। मैं जा रही हूँ मार्केट मार्केट तो नहीं जा रही हूँ। मैं जा रही हूँ अपने दांत दिखाने जा रही हूँ। मतलब एक दाढ़ में मुझे कई मतलब काफ़ी दिन से थोड़ा सा दिक्कत हो रही है। खाना भर जाता है तो फिर दर्द शुरू हो जाता है। वहाँ पे स्पेस हो गया है तो जिसमें जब मैं खाना खाती हूँ तो वहाँ पे भर जाता है और फिर उसमें दर्द होना शुरू हो जाता है। तो मैं अभी सात बजा है और मुझे आठ बजे तक वहाँ पहुँचना है क्योंकि मैंने बात की थी उनसे भैया से मतलब डॉक्टर से। तो मैंने उनसे ये बोला था, मैंने कहा मैं किस टाइम पे आऊँ जो कि मुझे ज़्यादा देर बैठना ना पड़े क्योंकि काफ़ी भीड़ होती है उनके यहाँ, बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। दोपहर को जाइए तब भी बहुत भीड़ होती है, रात में जाइए आप मतलब नौ दस बजे जाइए तब भी बहुत भीड़ होती है। तो बोले कि आठ बजे आ जाना तो फिर मैं सोच रही हूँ कि आठ बजे मैं पहुँच जाऊँ, नहीं तो उनको बहाना मिल जाएगा कि मैंने जो टाइम दिया था आपको उस टाइम पे आप आई नहीं। फिर बहुत ज़्यादा बैठना पड़ेगा, काफ़ी टाइम लगेगा तो इसलिए मैं सोच रही हूँ कि मैं आठ बजे तक वहाँ पे पहुँच जाऊँ। तो अभी सात बजे है और मैं रेडी हो चुकी हूँ, बस मैं सूरज का वेट कर रही हूँ, सूरज आ जाए वैसे ही मैं निकल जाऊँगी। और पहुँचते पहुँचते भी मुझे आधा घंटा रास्ते में लग जाएगा तो तब तक मैं थोड़ा सा किचन का काम देख लेती हूँ, क्योंकि अभी सात बजे, साढ़े सात बजे समथिंग यहाँ से निकलेंगे और आठ बजे पहुँच जाएँगे। बस आ ही रहा होगा सूरज, और चलिए फिर मिलती हूँ वहाँ पे पहुँच के आपको।
तो मैं निकल चुकी हूँ और मुझे कभी कभी डर लगता था कि कहीं ऐसा ना हो कि आ, कुछ बन जाए दाढ़ में क्योंकि काफ़ी लोगों का मैंने सुना है कि घाव हो गया था आ, कैंसर बन गया। तो कभी कभी मुझे डर लगता था। वैसे मैं आ, मतलब ज़्यादा ये सब नहीं सोचती हूँ और मैं वहाँ पे पहुँच चुकी हूँ और फिर जब उन्होंने एक्सरा किया तो बस उन्होंने ये बोला, मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा, क्या है, इन्फेक्शन हुआ है क्या? बोले, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बस जो स्पेस है वो बढ़ता चला गया और नस खुल गई है। तो और बोले कि कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैंने कहा अच्छा। मैं वापस भी आ चुकी हूँ और रास्ते में मैंने लिए सेब, और जो खट्टे मीठे वाले जो सेब होते हैं ना, वो मुझे कहीं भी दिख जाए अगर रास्ते में तो मैं बिना लिए नहीं रह सकती, मैं उनको ज़रूर लेती हूँ, वो मुझे बहुत पसंद है। और मैं वापस आ चुकी हूँ और मैं खाना बना के रख के गई थी, तो अब मैं खाना खाऊंगी और आ, उन्होंने कुछ दवाइयाँ लिखी हैं और तीन दिन के बाद फिर बुलाया है। तो अब मुझे मंडे को जाना है, आज फ्राइडे है, मंडे को जाना है और तीन दिन के लिए उन्होंने दवा दे दी है। आ, जाना पड़ेगा लगातार, मुझे लगता है कि कई बार जाना पड़ेगा क्योंकि देखते हैं क्या करते हैं वो, मुझे लगता है आरसीटी वगैरह करेंगे। और अभी तो उन्होंने दवा खाने के लिए भी दी है और लगाने के लिए भी दी है। तो ये था आज का हमारा छोटा सा ब्लॉग और फिर मिलते हैं न्यू ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, अपना अपना ख्याल रखिएगा और अब मैं खाना खाऊंगी। और किस किस ने खा लिया है खाना अभी तक और किस किस ने अभी तक नहीं खाया है बताइएगा ज़रूर। और फिर मिलते हैं न्यू ब्लॉग के साथ, न्यू एनर्जी के साथ, न्यू दिन के साथ, क्योंकि सुबह से लेके शाम तक जब हम लोग लगातार काम करते रहते हैं तो जो हमारी एनर्जी होती है वो डाउन हो जाती है और रात को हमारी फिर से बैटरी जो है चार्ज हो जाती है, फिर से दिन जो हमारा सुबह जो होती है हमारी न्यू एनर्जी के साथ होती है, न्यू दिन जो होता है हमारी एकदम फुल एनर्जी के साथ होता है। तो मिलते हैं न्यू दिन के साथ और फुल एनर्जी के साथ और न्यू ब्लॉग के साथ। Thank you, bye bye.